नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मोहित कंबोज इस वक्त एक ऐसा नाम है जो पूरे इस महाराष्ट्र के मामले में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव और काफ़ी उभर कर सामने आया है, क्योंकि मोहित कंबोज अपने ट्वीट के ज़रिए लोगों को हर जो महाराष्ट्र के अंदर जो सियासत के अंदर हलचल हो रही होती है उसको लेकर वो ट्वीट करते हुए नजर आते हैं और कहीं ना कहीं Nawab Malik की बोलती बंद करने में भी मोहित कंबोज का काफ़ी बड़ा एक रोल रहा है। अब ऐसे में मोहित कंबोज का एक और ट्वीट आया है जो उन्होंने महाराष्ट्र की सरकार पर किया है। उन्होंने लिखा है कि महाराष्ट्र में अब नई राजनीति चालू की गई है और ये राजनीति सरकार ने चालू की है, जिसके तहत उन्होंने 4-5 पॉइंट जो है मेंशन किए अपने ट्वीट में, जो वो बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अब महाराष्ट्र की सरकार नई राजनीति के तहत चल रही है और इसमें ये बता रहे हैं कि किस तरीके से क्या नई राजनीति जो महाराष्ट्र की सरकार है उन्होंने अपनाया है। सबसे पहला जो उन्होंने बताया वो ये बताया है कि भाजपा के कार्यकर्ताओं को झूठे केस में फंसाना। यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि इस पॉइंट से वो बताना चाह रहे हैं कि अमरावती में जिस तरीके से वॉयलेंस देखने के लिए मिला था, उसके बाद एक के बाद एक भाजपा कार्यकर्ताओं को और हिंदू लोगों को जो है जेल में भरने का काम किया जा रहा था, जिसको लेकर Devendra Fadnavis भी इसको लेकर बयान देते हुए नजर आए थे। दूसरा उन्होंने कहा कि भाजपा और नेताओं को बदनाम करना राज्य में, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। जिस तरीके से महाराष्ट्र में आपने देखा कि महाराष्ट्र जलता हुआ नजर आया था, जिसके बाद Sharad pawar कहिए, Sanjay Raut कहिए या Nawab Malik, सबने यही कहा था कि ये भाजपा का काम है और भाजपा ही इस तरीके के काम को अंजाम देती रहती है, रजा एकेडमी का ऐसा काम करने की तो औकात ही नहीं है। तीसरा जो उन्होंने बात कही है वो एक ये कही है कि हिंदूवादी भाजपा नेताओं को टारगेट करना। ये सिर्फ मोहित कंबोज नहीं, महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने भी ये बात कही थी कि जिस तरीके से यहाँ पर दंगे देखने के लिए मिले, इसके बाद सिर्फ एक समुदाय के लोगों को, एक पार्टी के लोगों को टारगेट किया गया और उनको जेल में भरा गया। तो यहाँ पर ये Devendra Fadnavis की बात को भी सामने रख रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने चौथा एक पॉइंट मेंशन किया है, जहां पर उन्होंने लिखा है कि आने वाले समय में भाजपा को महाराष्ट्र में कैसे खत्म कर सकते हैं उसकी साजिश करना। तो जहां पर एक तरफ जो Narayan Rane कहिए या फिर चंद्रकांत पाटिल कहिए, ये लोग जब ये कहते हुए नजर आते हैं कि ज्यादा दिन तक जो महाविकास अघाड़ी की सरकार है, ये मिलीजुली सरकार जो है जिसमें शिवसेना, NCP और Congress का गठबंधन है, ये ज्यादा दिन नहीं चलने वाली है, ज्यादा दिन नहीं टिकने वाली है और जल्द गिर जाएगी। वहीं पर Narayan Rane ये कहते नजर आते हैं कि आने वाले वक्त में भाजपा की सरकार बनेगी और यही डर जो है अब महाराष्ट्र की सरकार को सोने नहीं दे रही। अब ऐसे में उनका एकमात्र जो लक्ष्य है वो ये रह गया है कि किस तरीके से महाराष्ट्र में जो भाजपा है उसको खत्म कर दे, ताकि आने में हमारा जो कॉम्पिटिटर जिसको वो समझ रहे हैं वो ना बच जाए और इसके बाद हम यहाँ पर राज करते रहें। लेकिन इस वक्त महाराष्ट्र सरकार के हालात किसी से नहीं छुपे हैं कि किस तरीके से महाराष्ट्र की सियासत में इस वक्त हलचल मची हुई है। एक तरफ uddhav thackeray जो है वो अस्पताल में एडमिट है क्योंकि उनकी तबीयत जो है नासाज चल रही है, उनकी रीढ़ की हड्डी की ऑपरेशन हुई थी, उसके बाद उन्हें उनका जो इस वक्त है वो फिजियोथेरेपी चल रहा है, तो इसलिए वो अस्पताल में है। अस्पताल से उन्हें कभी भी छुट्टी मिल सकती है और अस्पताल में होने की वजह से फिजियोथेरेपी वगैरह जो ले रहे हैं वो राजनीति से थोड़े दूर हो गए हैं। Sharad pawar की परेशानी भी बढ़ते नजर आ रही है। Sharad pawar छटपटा रहे हैं लेकिन कुछ कर नहीं पा रहे हैं। उन्होंने एक सपना देखा था कि वो अपने हिसाब से महाराष्ट्र की सरकार को चलाएंगे, लेकिन अब उनके हाथ में कुछ नहीं रह गया, उनके हाथ से सब कुछ निकलता हुआ चला जा रहा है। अब हालात ऐसे हो गए हैं कि Praful Patel के साथ उन्हें दिल्ली आना पड़ा है। अब इसके बाद आप देख सकते हैं कि अब तस्वीरें साझा हुई जिसमें Devendra Fadnavis, चंद्रकांत पाटिल अमित शाह के साथ बैठे हुए हैं। अब इसे जो है एक के बाद एक तरीके से उनके ऊपर आप कह सकते हैं परेशानियों का पहाड़ टूटता हुआ नजर आ रहा है। महाराष्ट्र सरकार के एक के बाद एक जिस तरीके से वरिष्ठ नेताओं के जो नाम निकलकर सामने आ रहे हैं, मंत्रियों के नाम निकलकर सामने आ रहे हैं, बड़े बड़े घोटालों में नाम निकलकर सामने आ रहे हैं। सिटिंग गृह मंत्री है उसके ऊपर 100 करोड़ रुपए के वसूली का मामला है, अर्जुन खोतकर है उसके ऊपर 100 करोड़ रुपए का हेरफेर करने का मामला है जो उन्होंने एक चीनी मिल को लेकर किया है। साथ ही अब उनकी भावना गवली है जो 5 बार जो है सांसद रह चुकी है, उनके ऊपर 72 करोड़ के रुपए जो है उसके फर्जीवाड़ा का आरोप लगा था, जिसको लेकर अलग अलग जगहों पर छापेमारी की गई थी, जिसके बाद उनके सहयोगी को गिरफ्तार किया गया तो पता चला कि 17 से 18 करोड़ रुपए की हेरफेर की गई है। इसके अलावा उद्धव सरकार के 23 और जो मंत्री है उनके ऊपर भी अलग अलग तरीके से जो है फर्जीवाड़ा घोटाले के आरोप लग रहे हैं और अलग अलग मामले में जांच चल रही है। यानी पूरा ये जो महाराष्ट्र की ये जो सरकार है, ये महाविकास सरकार जो है, जहां पर ये एनसीपी, शिवसेना और Congress का मिलन देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ पर एक के बाद एक फर्जीवाड़े घोटाले और इस तरीके से जो है वसूली के मामले सामने आ रहे हैं। और ऐसे में अब महाराष्ट्र की जनता को भी पूरी तरीके से देखने को मिल रहा है कि किस तरीके से महाराष्ट्र की सरकार इस वक्त भ्रष्टाचार में लिप्त नजर आ रही है, क्योंकि एक के बाद एक भांडाफोड़ हो रहा है। और ऐसे में मोहित कंबोज जो है वो काफी एक्टिव नजर आए और हर बार जो है हर मुद्दे पर ट्वीट करते हुए नजर आए। Nawab Malik जहां पूरे मामले में समीर वानखड़े को निशाना बनाते रहे, Nawab Malik हमेशा से मोहित कंबोज के निशाने पर रहे और इस Nawab Malik के आधा से ज्यादा जो कच्चे चिट्ठे हैं वो मोहित कंबोज ने ही लोगों को प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए साझा किए थे। अब ऐसे में मोहित कंबोज जो है Nawab Malik को 1-to-1 जो है डिबेट के लिए भी बुला चुके हैं, लेकिन Nawab Malik के अंदर इतना डर बैठा हुआ है कि वो सामने आकर जो है उनको सिर्फ हवाई जो है बयानबाजी करने की आदत है, तो ऐसे में मोहित कंबोज से वो बचते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये इस वक्त जो महाराष्ट्र के हालात है काफ़ी गंभीर हालात है और ऐसे में सिर्फ और सिर्फ उनका एक काम है कि किस तरीके से BJP को दूर रखा जा सके महाराष्ट्र से, क्योंकि उन्हें खुद पता है कि ज़्यादा दिनों तक इस सरकार को चलाना, इस गठबंधन को चलाना काफ़ी मुश्किल होता हुआ नजर आ रहा है। और आपको बता दें कि चंद्रकांत पाटिल ने अपने बयान में ये बात कही थी कि जब भी महाविकास अघाड़ी की सरकार गिरानी होगी, इसकी सबसे पहले जो पहल है वो Sharad pawar अपनी तरफ से करते नजर आएंगे। अब ऐसे में जिस तरीके के हालात महाराष्ट्र में बनते हुए नजर आ रहे हैं, इसको देखते हुए उनको डर सताने लगा है कि कहीं इस मौके का फायदा BJP को ना मिल जाए और BJP की सरकार महाराष्ट्र में बनती हुई नजर ना आ जाए। और इसी को लेकर जो है वो चिंतित हो चुके हैं और अब उनके पास कुछ मुद्दा नहीं बचा है, तो अलग अलग मुद्दे उठाए जा रहे हैं। अमरावती मामले में भी, दंगे के मामले में भी BJP को टारगेट किया गया, साथ ही साथ BJP के कार्यकर्ता जो घटनास्थल पर थे, जो नहीं थे, BJP कार्यकर्ता होने की वजह से ही है उन्हें जेल में डालना शुरू कर दिया गया। इसको लेकर Devendra Fadnavis भी हमलावर नजर आए थे और कहा था कि अगर इसी तरीके से पुलिस कार्रवाई करती रहेगी, जो कि साफ तौर पर देखने को मिल रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट का कितना ज्यादा प्रेशर पुलिस पर मिल रहा है, तो इसी तरीके से अगर कार्रवाई होती रहेगी तो हम भी जल्द जेल भरो आंदोलन शुरू करने वाले हैं। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अब मोहित कंबोज है जो है पूरे महाराष्ट्र के सरकार पर निशाना साधते हुए नजर आ रहे हैं और ये बात कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अब महाराष्ट्र में नई तरीके की राजनीति चालू हो चुकी है। पहले तो ये भ्रष्टाचार में लिप्त है और यहाँ पर अपने लोगों को ही बचाने में ये काफ़ी परेशान है। अपने वरिष्ठ मंत्री और नेताओं की जो है बैक, आप कह सकते हैं, सपोर्ट करने में, बैक फायरिंग करने में काफ़ी परेशान नजर आ रहे हैं। और इसके अलावा अब इनको क्या करना है, तो ये इस तरीके की राजनीति इन्होंने चालू कर दी है जिसमें वो भाजपा के कार्यकर्ताओं को झूठे केस में फंसा रहे हैं, भाजपा और नेताओं को बदनाम करना जो है उनको राज्य में उसे बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, हिंदूवादी भाजपा नेताओं को वो टारगेट कर रहे हैं। आने वाले समय में भाजपा को महाराष्ट्र में कैसे खत्म कर सकते हैं, इसको लेकर ये रणनीति बनाते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि इस वक्त उनके लिए सबसे बड़ा जो एक थ्रेट कहा जा सकता है वो भाजपा देखने के लिए मिल रही है। यही नहीं, आपको बता दें इस पर लोगों ने भी अपनी राय साझा की है। लोगों ने अपनी राय लिखकर कहा है कि जिस तरीके से महाविकास आघाड़ी सरकार के हालात हैं वो ज़्यादा दिन टिकने वाली नहीं है और BJP को टेक ओवर करना चाहिए। वहीं पे कुछ और लोग हैं, उनका ये मानना है कि BJP इतनी बड़ी एक पार्टी है तो उन्हें जो है थोड़ा सी ज़रूरत है ताकि वो इस तरीके से जो है इसको टैकल, इस पूरे मामले को टैकल कर पाए। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि लोग जो है, लोगों की आंखों से अब पर्दा उठता हुआ नजर आ रहा है और महाराष्ट्र सरकार के ये दोहरे चेहरे जो है वो लोगों को साफ तौर पर अब नजर आने वाले हैं और उनको बेनकाब करने पर अब मोहित कंबोज ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी है। वो एक के बाद, चाहे मोहित कंबोज कहिए या किरीट सोमैया कहिए, एक के बाद एक बड़ा खुलासा करते हैं और इस तरीके से जो नेता है, जो मंत्री है, उनके बारे में लोगों को अवगत कराते हैं कि किस तरीके से ये लोगों को इतने दिनों से बेवकूफ़ बनाकर सत्ता में रहकर लोगों को ही लूटते हुए नजर आए हैं। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि अब इसको लेकर अब जिस तरीके से Nawab Malik पहले निशाना बनाते नजर आते थे, मोहित कंबोज ने उनकी भी आवाज को बंद कर दिया है। अब Nawab Malik सीधे सीधे मोहित कंबोज को लेकर कुछ कहते नजर नहीं आते हैं, ना ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ भी वाद विवाद करते हुए नजर आते हैं। तो मोहित कंबोज एक ऐसा नाम है जो इस पूरे मामले में निकल कर जो है पूरे महाराष्ट्र की राजनीति में उभर कर ये बंदा का जो नाम है ये सामने आया है, जहां पर एक के बाद एक महाराष्ट्र में हुई हर हलचल, हर आप कह सकते हैं कि स्टेप का जो एक निष्कर्ष जो है वो मोहित कंबोज अपने ट्वीट के जरिए लोगों को साझा करते हैं कि आखिर महाराष्ट्र में इस वक्त सरकार के हालात कैसे हैं और आने वाले वक्त में किस तरीके से हालात महाराष्ट्र में जल्द बदलने वाले हैं, यानी महाराष्ट्र की सियासत की रूपरेखा आने वाले वक्त में जल्दी जो है बदलने वाली है। और इसको लेकर मोहित कंबोज का एक के बाद एक ट्वीट आता हुआ नजर आता है। साथ ही साथ आपको बता दें कि इससे पहले भी जो है उन्होंने एक ट्वीट किया था और उन्होंने लिखा था कि लिखा था कि जब जब महाराष्ट्र सरकार पर काले बादल मंडराते हैं तब तक कोविड की नई वेरिएंट सरकार को दिखने लगती है। यानी उनका कहना है कि जब जब महाराष्ट्र सरकार के ऊपर काले बादल मंडराने लगते हैं, दुखों का पहाड़ जो है टूटने लगता है, परेशानी होने लगती है, तब वो कुछ नया मुद्दा उठाकर ले आते हैं और अपने जो लोग हैं उनको बचाने की कोशिश करते हुए नजर आते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आपको तब देखने के लिए मिला था जब anil deshmukh को लेकर Sharad pawar, uddhav thackeray और Sanjay Raut ये कहते नजर आ रहे थे कि BJP ने उन्हें झूठे मामले में जेल के पीछे डाला है, BJP जो है इस तरीके से उन्हें फंसाने की कोशिश कर रही है, जबकि anil deshmukh के खिलाफ कई सारे मामले निकलकर सामने आए थे और वो जेल के सलाखों के पीछे पड़े हैं। तो ऐसे में मोहित कंबोज का कहना है कि अब इस सरकार की नई रणनीति जो है तैयार कर रहे हैं और ये सिर्फ यही उनका एकमात्र लक्ष्य जो है वो BJP को खत्म करना है और इसी को इस रणनीति के तहत जो है वो आगे चल रहे हैं। तो ऐसे में आपने देखा कि मोहित कंबोज के इस ट्वीट पर लोगों ने किस तरीके से अपनी राय रखी, लेकिन इस पूरे मुद्दे को आपने जाना और इस पूरे मुद्दे पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।